हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर आप सभी का हमारे channel cinema with anish ajay में। तो ऑल फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे साउथ इंडियन के फेमस director nag ashwin की एज ए डायरेक्टर रिलीज सभी मूवी के बारे में। तो friend, as a director nag ashwin की डेब्यू मूवी का नाम था यवदे सुब्रमण्यम। फिल्म के लीड कास्ट में विजय देवरकोंडा, मालविका नायर और रितु वर्मा के साथ नानी शामिल थे। ये एक तेलुगु भाषा की मूवी थी जिसे 21 मार्च 2015 को रिलीज किया गया था। यवदे सुब्रमण्यम एक एडवेंचर कॉमेडी ड्रामा मूवी थी जिसका बजट 12 करोड़ था और इस फिल्म ने वर्ल्ड वाइड 22 करोड़ की कमाई की और बॉक्स ऑफिस पर ये मूवी एक एवरेज मूवी साबित रही। As a director nag ashwin की नेक्स्ट मूवी का नाम है महानती। फिल्म की लीड कास्ट में कीर्ति सुरेश, विजय देवरकोंडा और नागा चैतन्य शामिल थे। ये एक तेलुगु भाषा की मूवी थी जिसे 9 मई 2018 को रिलीज किया गया था। महानती एक थ्रिलर ड्रामा मूवी थी जिसका बजट 25 करोड़ था और इस फिल्म ने वर्ल्ड वाइड 83 करोड़ की कमाई की और बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर मूवी साबित रही। As a director nag ashwin की नेक्स्ट मूवी का नाम है पिता कथालू। फिल्म की लीड कास्ट में संगीता शोभान, श्रुति हसन, जगपति बाबू शामिल थे। तेलुगु भाषा की ये मूवी थी 19 फरवरी 2021 को रिलीज हुई थी और ये रोमांटिक ड्रामा मूवी थी। ये फिल्म डिजिटली नेटफ्लिक्स पर रिलीज किया गया था। अनुदीप केवी के डायरेक्शन में बनने वाली फिल्म जाथी रत्नालु, इस फिल्म के प्रोड्यूसर नाग अश्विन थे। फिल्म के लीड कास्ट में नवीन पोलीसेट्टी, फारिया अब्दुल्ला और प्रिया दर्शानी शामिल थे। तेलुगु भाषा की यह मूवी 11 मार्च 2021 को रिलीज किया गया था। जाथी रत्नालु एक कॉमेडी मूवी थी जिसका बजट था 4 करोड़ और इस फिल्म ने वर्ल्ड वाइड 69 करोड़ की कमाई की और बॉक्स ऑफिस पर यह film all time blockbuster movie साबित रही और यही as a director producer nag ashwin की आखिरी मूवी साबित रही। nag ashwin की अपकमिंग मूवी का नाम है kalki 2898 ad। Film की लीड कास्ट में प्रभास, दीपिका पादुकोण, कमल हसन और अमिताभ बच्चन शामिल होंगे। तेलुगु भाषा की यह फिल्म साईफाई एक्शन मूवी होगी जिसे जनवरी 2024 में रिलीज के लिए प्लान किया गया है। तो फ्रेंड, ये रहा हमारा आज का वीडियो। इसमें से आपको कौन सी फिल्म अच्छी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे channel cinema with anish ajay को सब्सक्राइब जरूर कर ले।